हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं आज आपको एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताने वाला हूं कि आप बोर्ड एग्जाम्स में कुछ बातों को ध्यान रखकर कैसे बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हैं, बहुत बढ़िया मार्क्स ला सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मैं आपका Gopal Sir Physics फैकल्टी आज आपको कुछ बेहतरीन टिप्स देने वाला हूं आपके आने वाले Board Exam 2023 को लेकर। मालूम है आप सभी बच्चों को बोर्ड एग्जाम्स अब केवल 30 से 40 दिन दूर है हमसे, तो हम ऐसा कौन सा तरीका अपनाएं कि हम बोर्ड एग्जाम्स में बहुत बेटर कर सकें, अच्छे मार्क्स ला सकें। तो ये एक स्ट्रेटजी है जो अब हमको फॉलो करना होगा अच्छे स्कोर के लिए, अच्छे मार्क्स के लिए। तो चलिए बच्चों, आज का ये धमाकेदार Session हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं, जिस चीज को लेकर आ रहा हूं आज आपके सामने, वो है बच्चों board exam, board exam 2023, 2023। वो कौन से तरीके हैं जो अब हमको बहुत ही कम समय में अच्छे मार्क्स लाने में मदद करेंगे या बेहतर तैयारी करने में मदद करेंगे, वो बात हम करने वाले हैं। तो कुछ बहुत ही बेहतरीन टिप्स हैं। ये टिप्स मैंने बहुत सारे बच्चों के साथ पहले से, अ, उनको बताया हुआ है, उनके साथ ये किया हुआ है, प्रूफ है इसका, ठीक है। तो ये अगर आप भी अपनाते हैं बच्चों तो बहुत बेहतर कर सकते हैं। अगर आपकी तैयारी आपने पिछले दिनों में ज्यादा पढ़ा नहीं है तब भी आप, ठीक है, जो आप सोच रहे होंगे ना, अगर कोई बच्चा मान के चलिए आज अपनी तैयारियों से ये सोच रहा होगा कि मैं 70 टू 80% ला लूंगा, वो भी 90 प्लस जा सकता है या 90 से आगे जा सकता है। और जिस बच्चे की तैयारी बहुत अच्छी है उसके लिए तो ये मास्टर प्लान है, कभी भी फेल नहीं होगा। आप 100% इस रास्ते पर चलकर इस तरीके से बहुत बढ़िया नंबर्स ला सकते हैं। तो सबसे पहले केवल मैं 2 या 3 पॉइंट्स में ही अपनी बात खत्म कर दूंगा बच्चों, बिल्कुल मेरी बात को आप ध्यानपूर्वक सुनना। सबसे पहली बात, अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो तरीका बता रहा हूं ये सारे सब्जेक्ट को लेकर है, ठीक है, आपके सारे सब्जेक्ट को लेकर है। सबसे पहला चीज जो आपको करना चाहिए, एग्जाम की तैयारी अगर आपने स्टार्ट कर दिया है, सबसे पहली बात होती बच्चों जो आपको समझनी चाहिए एग्जाम पैटर्न, कि आपके एग्जाम का पैटर्न क्या है। यहां पर मैं बता देना चाहता हूं कि जितने भी बोर्ड हैं, चाहे वो यूपी का हो, बिहार का हो, एमपी हो, सीजी हो, राजस्थान हो, झारखंड हो, उत्तराखंड हो, जितने भी हमारे पास हिंदी माध्यम बोर्ड हैं, सभी का पैटर्न अलग-अलग है। सारे बोर्ड्स में एनसीईआरटी सिलेबस पढ़ाया जाता है, मगर जो पैटर्न है बच्चों वो अलग-अलग है, क्वेश्चंस पूछने का तरीका अलग है। तो सबसे पहले तो आपको एग्जाम की तैयारी करने के लिए अपने एग्जाम पैटर्न को समझना जरूरी है कि आपके एग्जाम में कैसा क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, कहां से न्यूमेरिकल आ रहा है, कौन से चैप्टर से 5 मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, कहां से एमसीक्यूज आ रहे हैं। ये सारी बातें जो होती ना वो एग्जाम पैटर्न में शामिल होती है। एग्जाम पैटर्न के साथ-साथ एक और महत्वपूर्ण चीज होती है हमारे पास में, जिसे हम बोलते हैं बच्चों ब्लूप्रिंट। क्या बोलते हैं उसको हम? ब्लूप्रिंट। एग्जाम से पहले सारे बोर्ड्स अपने ब्लूप्रिंट्स जो होता है बच्चों वो जारी करता है। ब्लूप्रिंट में होता क्या है, वही एग्जाम पैटर्न की बात कर रहा हूं। ब्लूप्रिंट ये बताता है कि आपके जो भी सब्जेक्ट हैं, जैसे बात करते हैं बच्चों फिजिक्स की, ठीक है, मैं फिजिक्स पढ़ाता हूं तो फिजिक्स की बात करूंगा। जैसे मैं बात करता हूं फिजिक्स की, class 12 फिजिक्स की, उसका ब्लूप्रिंट किसी बोर्ड ने अगर ब्लूप्रिंट तैयार किया ना तो उसमें वो ये बताता है कि कौन कौन से चैप्टर से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं, ये बताएगा। वो पूरे के पूरे जितने 15 चैप्टर्स हैं उसको डिवाइड कर देगा कि फर्स्ट चैप्टर से 4 मार्क्स के, 5 मार्क्स के, या फिर यूनिट वाइज 10 यूनिट्स हैं, 10 यूनिट्स हैं तो यूनिट वाइज वो डिवाइड कर देगा कि यूनिट 1 से इकाई 1 में 2 चैप्टर्स हैं तो वहां से आपके 8 मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं, तो 8 मार्क्स कैसे डिवाइड होगा, 5 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, 1 मार्क्स का 1 क्वेश्चन। तो ये हो गया 5 plus 2 plus 1, chapter number 1, chapter number 2, unit 1 से। मेरी बात समझ में? थोड़ा सा इसको मैं आपको डिटेल में बताता हूं। जैसे एक छोटा सा मैं एग्जांपल लूंगा यहां पास में, आपका यूनिट 1, जो आपका यूनिट 1 है, मालूम है यूनिट 1 इकाई 1, ठीक है, एनसीईआरटी का जो यूनिट 1 है वहां 2 चैप्टर्स हैं बच्चों, चैप्टर नंबर 1 है और क्या है हमारे पास में, चैप्टर नंबर 2 है। चैप्टर नंबर 1 मालूम है विद्युत आवेश और क्षेत्र, और दूसरा चैप्टर है बच्चों स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। ये 2 चैप्टर्स हैं हमारे पास में। अगर कोई बोर्ड ये बोलता है कि यूनिट 1 में 8 मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, 8 मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो 8 मार्क्स को कैसे डिवाइड किया है उसने, 5 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन और 1 मार्क्स का 1 क्वेश्चन। तो 5 प्लस 2 प्लस 1 इसमें डिवाइड कर दिया है। तो यहां से हमको यह पता चल गया कि चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 2 से 5 मार्क्स का एक क्वेश्चन आना है। तो 5 मार्क्स का अगर एक क्वेश्चन आ रहा है तो चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 2 से एक क्वेश्चन आ रहा है और उसमें आपके पास में ऑप्शन दिया रहेगा, 2 प्रश्न दिए रहेंगे, ठीक है, चाहे आप एक प्रश्न बनाइए या दूसरा प्रश्न बनाइए, जिसको हम ऑप्शनल बोलते हैं ना, अथवा में दिया रहता है या या करके दिया रहता है, तो दोनों में से कोई एक क्वेश्चन बनाना होता है। तो इसमें हमको ये समझ में आ जाता है। अक्सर क्या करता है, चैप्टर नंबर 1 से एक क्वेश्चन देगा और उसके अथवा में करके बच्चों चैप्टर नंबर 2 से भी वो एक क्वेश्चन देगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न चैप्टर नंबर 1 का और दूसरा प्रश्न चैप्टर नंबर 2 का, ये हमको पता चल गया। अब चैप्टर नंबर 1 में क्वेश्चन कौन से जो 5 मार्क्स में आ सकते हैं, 5 अंकों में आ, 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 आने योग्य प्रश्न है, वो है बच्चों अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति, मालूम है आपको, गॉस प्रमेय उसके अनुप्रयोग। चैप्टर नंबर 2 में देखेंगे समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक है, वही सबसे ज्यादा पूछता है। तो अगर आप यहां पर इतने प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं, गॉस प्रमेय, गॉस प्रमेय के अनुप्रयोग सारे बच्चे पढ़ते हैं, बहुत बढ़िया पढ़ते हैं, और उसी में से एक क्वेश्चन हर बार निकल कर आता है।
वैसी समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता हमने कई बार पढ़ाया हुआ है और वो भी निकल कर आता है। तो ये है एक तरीका पढ़ने का। अब यहां पर टू मार्क्स के बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे, इसमें मेहनत होता है, कम मार्क्स के क्वेश्चन में मेहनत होता है, आपको जाना पड़ेगा उसके लिए। अभी मैं बताऊंगा कहां पर मिलेगा आपको ये क्वेश्चन है टू मार्क्स के, वन मार्क्स के क्वेश्चन। ये बात मेरी आपको समझ में आई? तो ये प्लानिंग होगी हमारी, इस तरह से हम अपने क्वेश्चंस को तैयार करेंगे, कौन से चैप्टर से कहां आ रहा है ये हमको कहां से पता चलेगा, हमारे एग्जाम पैटर्न ब्लूप्रिंट जो बोर्ड के द्वारा जारी होता है। ठीक है, चलिए आगे मैं कोशिश करूंगा कि अलग-अलग बोर्ड के लिए मैं अलग-अलग जिसका ब्लूप्रिंट है उसको समझाने की कोशिश करूं कि कौन से चैप्टर से कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कहां से क्या प्रश्न आता है। इसके बाद हम बात करेंगे बच्चों दूसरी चीज, अब आपको ये क्वेश्चन पता कैसे चलेंगे, अगर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है तो कौन-कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये पता कैसे चलता है, कैसे हमको ये समझ में आएगा कि कहां से कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इसके लिए बच्चों हमको देखना पड़ेगा हमारे बोर्ड के जो प्रीवियस ईयर, जो पिछले सालों में पूछे गए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और ये प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, क्वेश्चन पेपर जो है प्रीवियस ईयर के बच्चों कम से कम हमको लास्ट फाइव इयर्स के, कितने इयर्स के बच्चों, लास्ट फाइव इयर्स के क्वेश्चन हमको देखने होंगे। इससे हमको ये समझ में आ जाएगा, अगर पांच साल के क्वेश्चन देखते हैं फाइव मार्क्स के तो हमको कम से कम पांच से छह प्रश्न मिलेंगे, और अक्सर वही क्वेश्चन क्या होते हैं एग्जाम में रिपीट होते हैं। बोर्ड एग्जाम के लिए हमेशा याद रखना, बोर्ड एग्जाम कभी भी बहुत कठिन पेपर नहीं देता है, और बहुत सारे जो क्वेश्चन होते हैं वो लास्ट फोर फाइव ईयर के रिपीटेड होते हैं। कुछ कुछ नयापन डालने के लिए वो एक दो क्वेश्चन में ही फेरबदल करते हैं, बारह बाकी सारे के सारे जो क्वेश्चन होते हैं बच्चों वही रहते हैं। तो बोर्ड एग्जाम हो गया ना सरल, क्योंकि अगर हम लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो बहुत सारे प्रश्न उसी में से रिपीट होते हैं। अब बच्चों को इतना बताने के बाद भी वो इसको रिपीट नहीं कर पाते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं देख पाते हैं, तो कमजोरी उनकी है। क्वेश्चंस वही आएंगे जो आपसे बनेंगे, जो सरल होंगे, जो पहले भी पूछे गए हैं। कुछ प्रश्न नए आएंगे, कुछ रिपीटेड आएंगे, ऐसा होता है एग्जाम। तो ये आपको देखना पड़ेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कम से कम लास्ट फाइव ईयर्स का, ठीक है। ये आपको बहुत मदद करेंगे, सारे सब्जेक्ट में आप यही तरीका अपनाएंगे। और तीसरा और आखिरी तरीका, ये सबसे पावरफुल तरीका होता है। मैंने बताया आपको एग्जाम पैटर्न, ब्लूप्रिंट देखना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर है लास्ट फाइव इयर्स, वो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, बनाना पड़ेगा। अब बात आती है जब आप ये सारे के सारे क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे ना, तब आपको करना क्या है, आपको यहां पर बच्चों नोट्स तैयार करना है। किसके नोट्स तैयार करना है, जो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, बना रहे हैं, जो आपको मालूम चल रहा है कि पिछले सालों में पूछे गए हैं, और उसी से मिलते जुलते, केवल इतने प्रश्न करके नहीं, उसी से मिलते जुलते क्वेश्चंस आप कर सकते हैं। जैसे बात करते हैं, हर बार मालूम है आपको समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक पांच नंबर में दे देता है, तो उसी के साथ में एक और प्रश्न है कि किसी समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक ज्ञात कीजिए जब दोनों प्लेटों के मध्य आंशिक रूप से पराविद्युत पदार्थ उपस्थित हो। तो वो प्रश्न भी देख सकते हैं। हो सकता है कि लास्ट 3 साल से वही प्रश्न आ रहा है तो इस बार चेंज करने के लिए उसमें ये डाल दे कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, धारिता का व्यंजक तो निकालना है, मगर ऐसे निकालिए कि उसके मध्य में क्या हो, एक पराविद्युत पदार्थ हो। तो ये चेंज कर सकता है। तो सिमिलर क्वेश्चंस हमको करने हैं और जितने क्वेश्चंस हम करेंगे आने वाले 30 से 40 दिनों में बच्चों, उसका हम एक नोट्स बनाएंगे। आप एक कॉपी, एक रजिस्टर उठा लो या एक डायरी ले लो, उसमें सारे नोट्स सब्जेक्ट वाइज सबके, ठीक है, वो बनाते चलो, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। जब तक आपके पेन आपकी कॉपी में नहीं चलेंगे तो एग्जाम में भी याद रखना आप नहीं लिख पाओगे। लिखने की भी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपका जो एग्जाम दिलाने का अनुभव भी हो जाएगा, कितने टाइम में कौन सा क्वेश्चन बन रहा है ये मैनेज करने का भी आपको एक आइडिया हो जाएगा। और अगर आप खाली पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो लिख नहीं रहे हो तो फिर बहुत मुश्किल होने वाला है आपके लिए एग्जाम। तो याद रखना, स्पेशली मैं बात करूंगा फिजिक्स की, मैथ्स की, जब भी आप कोई डिराइवेशन करते हैं, कोई भी क्वेश्चन करते हैं बच्चों, उसको प्रैक्टिस जरूर कीजिए, बार बार कॉपी में बना के देखिए। एक क्वेश्चन आप 2 से 3 बार 4 बार बनाइए। आप जितना घर में रफ में प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, उतना स्पीड आपका एग्जाम में जाकर बनेगा। तो ये काम आपको हमेशा करना है और ये एक ऐसा नोट्स तैयार हो जाएगा एग्जाम से पहले, आपके पास एक ऐसा नोट्स तैयार हो जाएगा जिसमें कलेक्शन रहेगा सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। उसमें आपको इधर उधर के क्वेश्चन नहीं करने हैं, वही प्रश्न करने हैं जो परीक्षा में आते हैं, परीक्षा में पूछे जाते हैं या परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ये बहुत बेहतरीन, ये आपको कब काम आएगा मालूम? ये नोट्स आपको ठीक एग्जाम से एक दिन, दो दिन, तीन दिन पहले रिवीजन करने के काम आएगा, ठीक है। एग्जाम के ठीक पहले रिवीजन करने का काम आएगा। उस दिन आप अपना सारा का सारा जो नोट्स है वो रिवाइज नहीं कर सकते, उस दिन आपको केवल महत्वपूर्ण प्रश्नों पर ध्यान देना पड़ेगा। तो वही जो नोट्स आप बनाकर रखे रहोगे ना, वो आपको रिवीजन करने के काम आएगा 100%। ये जो फार्मूला बता रहा हूं, अपनाया हुआ फार्मूला है, बहुत सारे बच्चों ने ये काम किया है और सफलता उनको मिली है। ये चीज याद रखना, आप भी ये तरीका अपनाइए। हम आपके साथ तो हमेशा से हैं बच्चों, लगातार आपके साथ में बने हुए हैं और भी आपको गाइड करेंगे। अगर आपको कहीं पास दिक्कत आएगी ना तो उसमें भी हम आपको बताएंगे कि क्या करना है। मैं कोशिश करूंगा कि अलग-अलग बोर्ड के लिए जो प्लान्स हैं हमारे, ठीक है, वो हम बहुत बेहतरीन तरीके से लेके चलें और आपको ऐसे छोटे-छोटे सेशंस दें जो आपको बताएं कि आपके बोर्ड में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपकी एग्जाम का पैटर्न क्या है, ब्लूप्रिंट क्या है, ये सब मैं आगे के जो हमारे सेशंस होंगे वहां पर आपको बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलिए अब यहां पर मैं बोलना चाहता हूं आपको, अगर आपको ऐसी ही और भी क्लासेस चाहिए बच्चों, और भी लाइव क्लासेस चाहिए और जो गाइडेंस है वो चाहिए, तो उसके लिए आप एक काम करके रखना। उसके लिए बच्चों आप हमारा जो चैनल है, यूट्यूब चैनल है Gopal Sir Physics, ठीक है, ये सब्सक्राइब करके रखना, यहां पर आपको सारे सेशंस मिलेंगे और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण टॉपिक्स मिलेंगे, वन शॉट रिविजन्स मिलेंगे, न्यूमेरिकल मिलेंगे, डेरिवेशंस मिलेंगे, सारी क्लासेस आपको मिलेंगे। साथ ही साथ अब तो हम आपके मॉडल पेपर और सैंपल पेपर का सॉल्यूशन भी स्टार्ट कर रहे हैं, वो सारी चीजें मिलेगी। और नोट्स के लिए भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी नाम सेम है बच्चों, Gopal Sir Physics। अपने दोस्तों के साथ ये क्लास, ये सेशन ज्यादा से ज्यादा Share कीजिए, हमारा चैनल को Share कीजिए और सबको बोलिएगा कि चैनल सब्सक्राइब करें। ओके, thank you, फिर मिलेंगे। Okay, thank you.